Hello students, welcome to Unlock GS Academy. आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे बजट 2023 के बारे में। सबसे पहले इसमें हम बजट के कुछ बेसिक्स के बारे में जानेंगे, फिर बजट 2023 की क्या की हाईलाइट्स रही उनके बारे में चर्चा करेंगे, और जो सेवन प्रायोरिटीज़ हैं बजट 2023-24 की, जिसको SAPTARISHI के रूप में रिप्रेजेंट किया गया है, तो इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, उनके द्वारा Union Budget 2023-24 को 1 फरवरी को लोकसभा के अंतर्गत इन्होंने पेश किया। इसके अंतर्गत उन्होंने एम्फेसाइज किया कि जो हमारी इंडियन इकोनॉमी है, इतने सारे चैलेंजेस होने के बावजूद भी अपने राइट ट्रैक पर है और अपने ब्राइट फ्यूचर की तरफ लगातार बढ़ रही है। अगर हम बात करें Union Budget के पेश करने से इसके पास होने तक इसमें कौन-कौन सी प्रोसेसेस अपनाई जाती हैं उनके बारे में, तो सबसे पहले इसमें जो Union Budget है इसको पेश किया जाता है, जैसे कि 1 फरवरी 2023 को इसको पेश किया गया लोकसभा के अंतर्गत। फिर इस Union Budget पर लोकसभा और राज्यसभा के अंतर्गत जनरल डिस्कशन इसके अंतर्गत कराया जाता है। कुछ दिनों तक जनरल डिस्कशन चलने के पश्चात हाउस को इसमें एडजर्न कर दिया जाता है कुछ हफ्तों तक, और इनकी जो डिमांड्स होती हैं, जो इसमें जो बजट के अंतर्गत जो डिमांड्स ऑफ ग्रांट्स होती हैं, इनको भेज दिया जाता है। जो इंडिविजुअल मिनिस्ट्रीज की जो डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटीज होती हैं, तो इन डिमांड ऑफ ग्रांट्स की स्क्रूटनी करने के लिए उन कमेटीज़ के पास इनको भेज दिया जाता है। अगर हम बात करें जो डिमांड रिलेटेड जो आपकी स्टैंडिंग कमेटीज़ होती हैं उनके बारे में, तो इसका जो कॉन्सेप्ट आया था 1993 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, और इसके पीछे कॉन्सेप्ट लाने के पीछे तर्क ये था कि जो हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, हर एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बजट की प्रोसेस में इसमें पार्टिसिपेट कर सके, तो इसके लिए इसमें जो डिफरेंट कमेटीज इसके अंतर्गत बनाई गई हर एक मिनिस्ट्रीज के अंतर्गत। इसके अंतर्गत सबसे पहले जो 17 कमेटी इसके अंतर्गत इंट्रोड्यूस की गई थी, फिर इसको बढ़ाकर 2004 में इसको कर दिया गया 24 कमेटीज। अगर हम बात करें इन 24 कमेटीज़ की, तो इसमें से जो 16 कमेटीज़ हैं वह लोकसभा से आती हैं, जबकि रिमेनिंग जो कमेटी है, जो 8 कमेटी वे राज्यसभा के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद अगर हम बात करें इन जो 24 कमेटीज़ में 31 मेंबर्स होते हैं हर एक कमेटी के अंतर्गत, और 31 मेंबर्स में से जो 21 मेंबर्स आते हैं वे लोकसभा से आते हैं, और जो 10 मेंबर्स होते हैं वे राज्यसभा से इस कमेटीज़ के अंतर्गत आते हैं। तो इस तरीके से इन डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटीज़ का स्ट्रक्चर होता है, और ये जो डिमांड ऑफ ग्रांट्स होती हैं इनकी जो मिनिस्ट्रीज़ की, तो उसकी ये स्क्रूटनी करते हैं, और फिर इसकी स्क्रूटनी करने के बाद इस पे जो लोकसभा के अंतर्गत इनको भेज दिया जाता है, जिस पर इस पर डिटेल डिस्कशन होता है और उस पर वोटिंग इसके अंतर्गत कराई जाती है। और इसके अंतर्गत जो डिटेल डिस्कशन होता है, जो हमारी कोर मिनिस्ट्रीज हैं, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो गया या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस या मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, तो जो भी कोर मिनिस्ट्रीज हैं उस पर डिटेल डिस्कशन होता है उनकी डिमांड ऑफ ग्रांट्स पर, और उस पर इसके अंतर्गत वोटिंग करा ली जाती है।
फिर इसके बाद होता क्या है, जो अनदर जो मिनिस्ट्रीज बच जाती हैं उनकी डिमांड ऑफ ग्रांट्स पर इस पर वोटिंग कराई जाती है। इसके अंतर्गत ध्यान रखिएगा, इस पर कोई डिटेल डिस्कशन नहीं होता, जो कोर मिनिस्ट्रीज हैं उस पर ही डिटेल डिस्कशन इसके अंतर्गत किया जाता है। फिर इसके बाद इसमें जो एप्रोप्रिएशन बिल होता है, एक फाइनेंशियल बिल होता है, इसके अंतर्गत फिर इसको पास करवा लिया जाता है। अगर हम बात करें इन फाइनेंस बिल और एप्रोप्रिएशन बिल के बारे में, तो इसके अंतर्गत जब भी एक कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है, जिसको संचित निधि कहा जाता है, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो आर्टिकल है 266 सब क्लॉज 2 के अंतर्गत इसको, इस कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया को डिफाइन किया गया है, जिसके अंतर्गत जो भी हमारा रेवेन्यू कलेक्ट होता है टैक्स से, तो उसको इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है और जो भी इसमें जो एक्सपेंडिचर किया जाता है तो इस कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के माध्यम से ही किया जाता है। तो जब भी इसमें टैक्स के माध्यम से कोई भी जो टैक्स हमारा जो रेवेन्यू है इसमें संचित निधि में जो जमा कराना होता है, तो ये एक फाइनेंस बिल के माध्यम से इसको इसमें करवाना होता है। और जब भी इससे कोई भी एक्सपेंडिचर के लिए कोई फंड निकालना होता है तो वह एप्रोप्रिएशन बिल के माध्यम से इसमें निकाला जाता है। और इसका जो प्रावधान किया गया है वह आर्टिकल जो 114 है, यानी कि आर्टिकल 114 है, उसके अंतर्गत एप्रोप्रिएशन बिल का प्रावधान किया गया है। और इसमें यह बात ध्यान रखिएगा, जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है उससे कोई भी फंड जो निकाला जाएगा वह एप्रोप्रिएशन बिल के माध्यम से ही निकाला जाएगा। इसके अलावा एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है जो आर्टिकल 112 के अंतर्गत आता है, जिसको हम बजट के नाम से जानते हैं। तो जो बजट जो पास होता है उसके अंतर्गत एक फाइनेंस बिल और एक एप्रोप्रिएशन बिल और एनुअल जो फाइनेंशियल जो स्टेटमेंट होता है इसके अंतर्गत उसको पास कर लिया जाता है। तो इसी को हम कहते हैं कि बजट पास हो गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसमें जो आर्टिकल है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 112, तो उसके अंतर्गत एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जिक्र किया गया है। ये ध्यान रखिएगा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत बजट नाम का कोई भी जिक्र नहीं किया गया है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में केवल एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का जिक्र हुआ है। और ये एक तरीके से एस्टिमेट होता है जो भी हमारे रिसीप्ट हैं, जो भी हमारे एक्सपेंडिचर हैं गवर्नमेंट के इस पर्टिकुलर ईयर के अंतर्गत, तो इस एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंतर्गत उसको इंट्रोड्यूस किया जाता है। और इसके अंतर्गत जो रिसीप्ट होती हैं, जो एक्सपेंडिचर्स होते हैं, इसको तीन पार्ट्स में रखा जाता है, जैसे कि आपकी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया जिसकी आपने अभी बात की 262 6 सब क्लॉज 2 के अंतर्गत, साथ ही साथ एक पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया होता है 266 सब क्लॉज 3 के अंतर्गत, और एक कंटिजेंसी फंड होता है जो कि आकस्मिक निधि होती है, जो कि आर्टिकल 267 के अंतर्गत कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत इसको निर्धारित किया गया है। साथ ही जो बजट होता है उसको प्रिपेयर किया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के द्वारा, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत ये आता है। और इसमें जो आपका जो फिस्कल ईयर होता है ये फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक इसका फिस्कल ईयर काउंट किया जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में आर्टिकल 112 के अंतर्गत, तो इसमें ये आपका एक रेवेन्यू बजट होता है और एक कैपिटल बजट इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है।
रेवेन्यू बजट के अंतर्गत भी एक रेवेन्यू रिसीप्ट होती है और एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है। इसी तरीके से कैपिटल बजट के अंतर्गत एक कैपिटल रिसिप्ट होती है और एक कैपिटल एक्सपेंडिचर इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। अगर हम बात करें रेवेन्यू रिसिप्ट के बारे में तो सबसे पहले हम देखते हैं इसमें दो टर्म होती हैं, एक एसेट्स और एक होती है लायबिलिटी। यानी कि एसेट्स यानी जो हमारी परिसंपत्ति है सरकार की और लायबिलिटी यानी कि देयता, यानी कि फ्यूचर में जो हमें उसको देना पड़ेगा वह हमारी एक लायबिलिटी उसके अंतर्गत बन जाती है। अगर हम बात करें जो रेवेन्यू रिसिप्ट की, तो इसके अंतर्गत जो हमारा रेवेन्यू रिसिप्ट होता है वह हमारी किसी भी तरीके से हमारा ना तो एसेट्स को कम करता है और ना ही फ्यूचर में कोई हमारी लायबिलिटी उसके अंतर्गत जनरेट होती है। इसके अंतर्गत अगर हम बात करें जो हमारी दो तरीके की रिसिप्ट्स आती हैं, एक होती है टैक्स रिसिप्ट और दूसरी होती है non tax receipt. Tax receipt के अंतर्गत जो भी हमारा रेवेन्यू कलेक्ट किया जाता है हमारे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस के माध्यम से, डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत हमारा जो इनकम टैक्स है या कॉर्पोरेट टैक्स है वह आ जाता है। इसके अलावा जो इनडायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत जैसे कि हमारा जीएसटी है तो उसके अंतर्गत इसमें जो टैक्स रिसिप्ट होती है उसको शामिल किया जाता है। इसके अलावा इसमें जो सेकंड होता है नॉन टैक्स रिसिप्ट होती हैं, जैसे कि हमारी जो पब्लिक सेक्टर जो यूनिट्स होती हैं उस पर जो रेवेन्यू जनरेट होता है, उसका जो प्रॉफिट जनरेट होता है तो वह एक नॉन टैक्स रिसिप्ट के रूप में होता है सरकार के लिए। इसके अलावा कोई भी पेनल्टी लगा दी गई है या कोई लाइसेंस के लिए कोई फीस रखी गई है तो वह नॉन टैक्स रिसिप्ट के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा जो ये जो रेवेन्यू रिसिप्ट होता है वह एक रेगुलर और रिकरिंग नेचर का होता है, यानी कि आपको हर साल में ये एक टैक्स रिसिप्ट और जो नॉन टैक्स रिसिप्ट है आपको हर ईयर ये आपको रेवेन्यू रिसिप्ट के रूप में मिलती है। इसके अलावा इसमें जो रेवेन्यू बजट के अंतर्गत आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, जैसे कि इसमें आपकी कोई सब्सिडीज़ हैं, जैसे कि फर्टिलाइजर सब्सिडीज़ दी जाती है, इसके अंतर्गत जो आपकी सैलरीज दी जाती हैं जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनको उनको जो पेंशन्स दी जाती है, या जो सरकार ने कोई लोन ले रखा है तो उसके लिए हर साल उनको इंटरेस्ट पेमेंट करना होता है, तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंतर्गत आता है। इसके अलावा इसमें सेकंड होता है कैपिटल बजट के रूप में, जिसमें सबसे पहले शामिल होता है कैपिटल रिसिप्ट। और ये जो कैपिटल रिसिप्ट होती है ये दो तरीके की होती है, एक तो डेप्ट और एक नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट। अगर हम बात करें जो डेप्ट अगर जो क्रिएट करे इस तरीके की अगर कोई कैपिटल रिसिप्ट है तो उसको डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट कहा जाएगा। जैसे कि अगर हमने किसी विदेशी सरकार से कोई ऋण ले रखा है सरकार ने, तो वह हमें उसका जो फ्यूचर में इंटरेस्ट पेमेंट करना होगा, तो वह एक तरीके से हमारी डेप्ट रिसिप्ट हो गई। इसके अलावा अगर कोई गवर्नमेंट सिक्योरिटी आरबीआई के द्वारा ओपन मार्केट ऑपरेशंस के माध्यम से गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट में रिलीज की जाती है और उसको कोई इन्वेस्टर्स या कंपनी उसको अगर खरीदती है तो उसके लिए जो आरबीआई है उसको हर साल उनको इंटरेस्ट पेमेंट देना होगा, या जब गवर्नमेंट सिक्योरिटी जब मैच्योर हो जाएगी तो उसको उनका रिफंड प्रोवाइड कराना होगा। तो वह भी एक तरीके से आरबीआई पर या जो गवर्नमेंट पर एक तरीके का डेप्ट क्रिएट कर देती है। इसके अलावा कई सारी हमारी जो नेशनल स्मॉल सेविंग जो फंड्स होते हैं, जैसे कि किसान बचत पत्र हो गया या जो आपकी राष्ट्रीय लघु बचत जो प्रमाण पत्र हो गए, तो उसमें भी एक तरीके से जो गवर्नमेंट होती है वह धारक को कुछ इंटरेस्ट देने का इसमें वादा करती है, तो उसके लिए भी एक तरीके से डेप्ट क्रिएट हो जाता है गवर्नमेंट के ऊपर। तो इस तरीके की जो रिसिप्ट होती है वह डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट के रूप में जानी जाती है। इसके अलावा जो नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे अगर हम बात करें तो डिसइन्वेस्टमेंट के रूप में नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट को जाना जाता है। अगर हम डिसइन्वेस्टमेंट को समझें तो जैसे कि किसी गवर्नमेंट की किसी जैसे ओएनजीसी कोई पब्लिक सेक्टर यूनिट है तो उसके अंतर्गत जो गवर्नमेंट की हिस्सेदारी है मान लीजिए 74% है, लेकिन इसके अंतर्गत सरकार चाहती है कि इसमें अपनी हिस्सेदारी कम कर दे, यानी कि मान लीजिए इसमें 23% पे अपनी हिस्सेदारी कम कर देती है, तो उसके लिए वह उसके जो शेयर हैं अपने 23% जो शेयर हैं वह मार्केट में प्राइवेट सेक्टर को बेच देती है, जिससे उसकी इसमें जो हिस्सेदारी रह जाएगी वह केवल 51% रह जाएगी। तो इस तरीके की जो डिसइन्वेस्टमेंट इसके अंतर्गत कर दिया गया गवर्नमेंट के द्वारा, तो इस तरीके का जो इन्वेस्टमेंट डिसइन्वेस्टमेंट होता है वह नॉन डेप्ट रिसिप्ट के रूप में होता है, क्योंकि इसमें जो 23% जो बेचने के कारण जो भी उसको फंड मिला तो वह नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट के रूप में माना जाएगा। इसके अलावा इसमें एक बात और आपको ध्यान रखना है, जो डिसइन्वेस्टमेंट जो होता है वह जरूरी नहीं है कि हर डिसइन्वेस्टमेंट प्राइवेटाइजेशन हो, क्योंकि इसमें अगर आप जैसे कि हमने बात की जो ओएनजीसी ने जिसके जो 74% गवर्नमेंट के इसमें शेयर थे, उन्होंने 23% इसके अंतर्गत अपने शेयर को बेच दिया, तो इसमें जो गवर्नमेंट का शेयर कितना रह गया, केवल 51% रह गया। तो लेकिन अभी भी गवर्नमेंट की इस पर 51% शेयर होने के कारण जो अथॉरिटी है वह गवर्नमेंट की ही इसके ऊपर रहेगी। अगर इसमें ये अगर गवर्नमेंट इसमें 25% अगर अपने शेयर बेच देती तो इसमें जो 49% उसका शेयर रह जाता और जो 51% है वह प्राइवेट सेक्टर का हो जाता, तो उसको हम प्राइवेटाइजेशन इसके अंतर्गत कह सकते थे। तो ये कंफ्यूजन रहता है कि हर एक डिसइन्वेस्टमेंट जो प्राइवेटाइजेशन होता है तो ये एक तरीके से इसमें परसेंट ऑफ शेयर पर भी निर्भर करता है कि अगर 51% अगर गवर्नमेंट के पास है तो वह गवर्नमेंट सेक्टर की यूनिट रहेगी, और अगर वो 51% अगर प्राइवेट सेक्टर के पास हो जाता है तो वह प्राइवेटाइजेशन कहलाता है। और ये जो डिसइन्वेस्टमेंट होता है एक department of investment and public asset management है, जिसको आप दीपम के नाम से जानते हैं, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत आता है, तो वह इसकी नोडल एजेंसी है इस डिसइन्वेस्टमेंट को करने के लिए। इसके अलावा जो नॉन डेप्ट जो कैपिटल रिसिप्ट के अंतर्गत जैसे कि गवर्नमेंट के द्वारा पहले कोई लोन दिया गया और उस लोन को वापस ले लिया गया गवर्नमेंट के द्वारा, तो वह भी इसकी एक नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट के अंतर्गत आती है।
इसके अलावा अगर हम बात करें जो कैपिटल एक्सपेंडिचर की, तो इसमें जो सेकंड है कैपिटल बजट का, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जिसमें अगर आप कोई एक्सपेंडिचर करते हैं कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पे, जो को जो कि आपके में जो भविष्य की जो एसेट्स क्रिएट करेगा और आपकी लाइबिलिटी उसके अंतर्गत इसमें कम हो जाएगी, तो इसके अंतर्गत इस तरीके के एक्सपेंडिचर को कैपिटल एक्सपेंडिचर इसके अंतर्गत कहा जाता है। जैसे कि हमारा कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पर कोई इन्वेस्ट किया जाता है, एक्सपेंड किया जाता है, तो इसके अंतर्गत जो आगे रोड बनेगी तो उस पर एक्टिविटी बढ़ेंगी, तो उसके कारण से सरकार का रेवेन्यू जनरेट होगा, तो वह एक तरीके से भविष्य की निधि के रूप में गवर्नमेंट को प्राप्त होगी। तो इस तरीके का जो एक्सपेंडिचर किया जाता है वह कैपिटल एक्सपेंडिचर माना जाता है। और इसके अंतर्गत जो कैपिटल रिसिप्ट जो प्राप्त होती है वह रेगुलर या रिकरिंग नेचर की नहीं होती, ये कभी-कभी ही डिसइन्वेस्टमेंट किया जाता है, तो ये एक रेगुलर नेचर की नहीं होती। इसके अलावा इसमें अगर हम बात करें जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर के बारे में, तो जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है वह एक तरीके से जो बजट के लिए ठीक नहीं माना जाता। इसके अलावा जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, एक बेहतर बजट अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर उसमें ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है तो वह बजट बेहतर माना जाता है। जैसे इसको हम अपने पर्सनल एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं, जैसे कि हम घर पर जो अपने हमारी डेली एक्टिविटी के लिए जो हमें ज़रूरतें होती हैं उसके लिए जो हम खर्च करते हैं, जैसे कि खाना खाने के लिए, पानी पीने के लिए, जो भी हमारे द्वारा जो खर्च किया जाता है वह एक तरीके से रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के रूप में माना जा सकता है। इसके अलावा कैपिटल एक्सपेंडिचर के रूप में आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे आपने कोई लैंड खरीदी और वह आगे जाकर वह उसकी कॉस्ट दो तीन गुना हो जाने हो जाएगी, तो वह आगे चलकर आपको एक तरीके से एक प्रॉपर प्रॉफिट प्रोवाइड कराएगी भविष्य में। तो इस तरीके का जो एक्सपेंडिचर आज अपन आपने किया है उस लैंड को खरीदने में, तो इस तरीके का जो एक्सपेंडिचर कहलाएगा वह आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाएगा। इसी प्रकार से रेवेन्यू रिसिप्ट और कैपिटल रिसिप्ट को आप समझ सकते हैं अपने पर्सनल एग्जांपल से। रेवेन्यू रिसिप्ट आपका जो ऐसे हो गया जहां पर आप जॉब करते हैं तो वहां से आपको रेगुलर सैलरी आपको प्रोवाइड कराई जा रही है, तो उस तरीके की जो रिसिप्ट है वह आपकी एक तरीके से रेवेन्यू रिसिप्ट कहलाएगी। इसके अलावा अगर आपके घर का कुछ सामान बेचकर आप उससे कुछ पैसा प्राप्त करते हैं तो उस तरीके की जो रिसिप्ट होगी वह आपकी कैपिटल रिसिप्ट के अंतर्गत आती है। इसके अलावा अगर हम अदर टर्म्स की बात करें तो इसमें जो रेवेन्यू डेफिसिट की अगर हम बात करें तो जो हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है और जो रेवेन्यू रिसिप्ट है, यानी कि जो हमारा जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है और जो हमारा रेवेन्यू रिसिप्ट है, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वह रेवेन्यू डेफिसिट कहा जाता है। इसके अलावा बजट डेफिसिट, जो भी आपका टोटल एक्सपेंडिचर हुआ, टोटल एक्सपेंडिचर के अंतर्गत आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी आ जाएगा और कैपिटल एक्सपेंडिचर, और इसका बाद जो आपके जो कैपिटल रिसिप्ट है या जो आपकी जो रेवेन्यू रिसिप्ट है, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है उनको आपको डिफरेंस कहा जाता है, ये बजट डेफिसिट। इसके अलावा जो फिस्कल डेफिसिट होता है इसके अंतर्गत जो टोटल एक्सपेंडिचर, टोटल एक्सपेंडिचर के अंतर्गत आपका revenue expenditure plus capital expenditure.
इसके बाद जो आपका जो रेवेन्यू रिसिप्ट हुआ इसको माइनस करेंगे रेवेन्यू रिसिप्ट, और इसमें जो कैपिटल है जो आपकी नॉन डेप्ट इम्पोजिंग है तो वह इसके अंतर्गत शामिल की जाती है। यानी कि इसमें जो आप डिफरेंस ले रहे हैं टोटल एक्सपेंडिचर जिसमें आपका रेवेन्यू और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर दोनों लिया जा रहा है, इसके अलावा जो रिसिप्ट में जो आप डिफरेंस निकाल रहे हैं भाई रेवेन्यू रिसिप्ट, लेकिन कैपिटल रिसिप्ट आप कौन सी वाली ले रहे हैं, ये केवल आपकी नॉन डेप्ट जो इम्पोजिंग है वही वाली कैपिटल रिसिप्ट इसके अंतर्गत ली जाती है। इसके अलावा इसमें अनदर टर्म प्राइमरी डेफिसिट होती है, जो कि फिस्कल डेफिसिट से आप जो एक्सक्लूड कर देते हैं, जो इंटरेस्ट पेमेंट आप कर रहे हैं, जो आपने पिछले लोन ले रखे हैं उसमें जो आप इंटरेस्ट पेमेंट हर साल करते हैं, तो उसको अगर माइनस कर देते हैं फिस्कल डेफिसिट से तो वह आपका प्राइमरी डेफिसिट कहलाता है। इसके अलावा एक और टर्म होती है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। तो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट वह होती है जैसे कि हम स्टेट गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कुछ ग्रांट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो स्टेट गवर्नमेंट को जो ग्रांट्स दिए जाते हैं, तो ये एक तरीके से ये पूरा जो सेंट्रल गवर्नमेंट मानती है वह इसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मानती है। लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट है वह इसके अंतर्गत कुछ कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत भी कुछ इन्वेस्टमेंट कर रही होगी अपने स्तर पर, तो उस जो कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत इसने जो इन्वेस्टमेंट किया है स्टेट ने, तो उसको एक तरीके से इसमें माइनस कर दिया जाता है। तो जो इफेक्टिव जो रेवेन्यू डेफिसिट है उसमें रेवेन्यू डेफिसिट और जो ग्रांट्स दिया गया है जो कि कैपिटल एसेट जनरेट कर रहे हैं स्टेट लेवल पर, तो उनको इसके अंतर्गत माइनस कर दिया जाता है, जिससे कि एक जो टर्म निकल के आती है उसका नाम है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट। इसके अलावा हम बजट जो 2023 है उसकी कुछ ट्रेंड्स के बारे में देख लेते हैं। ट्रेंड्स के बारे में UPSC काफ़ी बार क्वेश्चन पूछता है। अगर हम फिस्कल डेफिसिट की बात करें तो जो परसेंट ऑफ जीडीपी के, तो ये आप सबसे पहले था जो 2021-22 में ये 6.7 था, फिर ये घटकर 6.4 हो गया 22-23 के अंतर्गत, 6.4 हो गया 22-23 में, और जो 23-24 के अगर हम बात करें बजट एस्टिमेट के अंतर्गत तो ये 5.9 इसका एस्टिमेशन लगाया गया है। इसी तरह से से आपका जो रेवेन्यू डेफिसिट है 4.4 से 3.8, फिर बढ़ा 4.1, फिर 2.9 ये पहुंच गया। इसके अलावा जो आपका प्राइमरी डेफिसिट है 3.3 से 2.8, फिर 3 हो गया, फिर 2.3 वापस आ गया। फिर इसके बाद आपका जो ये जो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट है 3.3 से 2.6 और 2.9, फिर वापस 1.7 ये आ गया। तो इसके अंतर्गत आपको ये टर्म्स याद नहीं रखना है, ये संख्या को आपको ध्यान नहीं रखना, बल्कि आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो ट्रेंड्स हैं, जैसे आपसे पूछ सकता है कि लगातार ये घटा है या लगातार ये इंक्रीज हुआ है, तो इस तरीके से अगर कोई स्टेटमेंट आता है तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको ये ट्रेंड्स देखना जरूरी है।
इसके अलावा अगर हम बात करें इसकी जो हाइलाइट्स रही इस बजट की, तो इसमें ये कहा गया कि जो मल्टीपल क्राइसिस रहे हमारे इसके बीच के समय में, तो इसके बाद भी हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वह एस्टिमेट की गई है सेवन परसेंट, जो कि हाईएस्ट है अमंग ऑल द जो मेजर इकोनॉमीज हैं in the in the world, तो उनमें हमारी जो ग्रोथ है वह एक हाईएस्ट इसके अंतर्गत अकाउंट की गई है। इसके अलावा जो मैसिव जो ग्लोबल स्लो डाउन हुआ, कोविड नाइन्टीन जो पेंडेमिक आया, रशिया जो यूक्रेन जो वॉर चल रही है, उस स्थिति में भी हम सेवन परसेंट पर सर्वाइव कर पा रहे हैं। इसके अलावा इस साल हमारे लिए एक विशेष मौका है, हम जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इस बार कर रहे हैं और इसी थीम के आधार पर इस बजट में भी उसमें शामिल किया गया वसुधैव कुटुंबकम को, यानी कि जो समस्त जो हमारा जो वर्ल्ड है वह हमारा एक कुटुंब के समान है। इसके अलावा इंडिया इसमें जो एम्बिशियस है, पीपल सेंट्रिक एजेंडा इसके अंतर्गत रखा गया, जो कि एड्रेस करेगा जो ग्लोबल चैलेंजेस हैं और फैसिलिटेट करेगा जो सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट को। इसके अलावा जो अचीव किया जाएगा, जो 2014 से इसके अंतर्गत ये अचीव करने का प्रयास किया जा रहा है कि कोई भी इसके अंतर्गत पीछे ना छूटे, यानी कि लिविंग नो वन बिहाइंड। इसके अलावा अगर हम बात करें 2014 से इसके क्या अचीवमेंट्स रहे गवर्नमेंट के, तो अगर हम उसके बारे में बात करें तो हम जो लार्जेस्ट इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो जो world within the nine year में हम टेन से घटकर हम फिफ्थ रैंक पर वर्ल्ड इकोनॉमीज की रैंकिंग में आ चुके हैं। इसके अलावा जो 11.7 करोड़ जो हाउस होल्ड्स हैं, जो टॉयलेट्स तैयार किए गए हैं स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत, 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शंस इसके अंतर्गत वितरित किए गए हैं उज्ज्वला योजना के अंतर्गत, 220 करोड़ जो कोविड वैक्सीनेशन किया गया है 102 करोड़ पर्सन्स का। इसके अलावा जो 47.8 करोड़ जो बैंक अकाउंट्स निर्धारित किए गए हैं पीएम जनधन योजना के अंतर्गत, साथ ही साथ जो आपकी जो पीएम सुरक्षा योजना है, पीएम जीवन ज्योति योजना है, उसके अंतर्गत 44.6 करोड़ पर्सन्स को ये कवर करता है। और जो 2.2 लाख करोड़ जो कैश ट्रांसफर किया गया है, जो 11.4 करोड़ फार्मर्स को जो अंडर द जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना है, जिसके अंतर्गत 6000 रुपए दिए जाते हैं किसान को इन द तीन इंस्टॉलमेंट्स के अंतर्गत, तो उसके अंतर्गत लगभग लगभग 2.2 लाख करोड़ कैश ट्रांसफर करवा दिया गया है। साथ ही जो हमारी जो पर कैपिटा इनकम है वो भी बढ़कर डबल हो गई है और पर कैपिटा जो इनकम है इंडिया की वह पहुंच चुकी है 1.97 लाख। इसके अलावा अगर हम बात करें जो अमृतकाल जो चल रहा है, जो हमें पिचहत्तरवीं जो वर्ष जयंती बनाएंगे 2023 में, तो ये हमारे देश में एक अमृतकाल के रूप में इसको निर्धारित किया गया है। ये एक तरीके से जो अमृतकाल है ये एम्पावर्ड करेगा इंक्लूसिव इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए और लोगों को एम्पावर्ड करने का इसके अंतर्गत प्रयास किया जाएगा। अगर हम बात करें अमृतकाल की, तो ये एक वैदिक एस्ट्रोलॉजी का वर्ड है जो कि इंडिकेट करता है गोल्डन एरा को। ये एक तरीके से सिग्निफाई करता है कि जो आने वाला समय होगा भारत का वह मोस्ट प्रॉस्परस होगा, साथ ही साथ इसके अंतर्गत इकोनॉमिक ग्रोथ होगी और सामाजिक न्याय को हम स्थापित कर पाएंगे। जो अमृतकाल है ये डिस्क्राइब करता है कि एक होप है हमारे कि एक हमारा जो फ्यूचर है वह बेटर होगा और इंडिया एक सेल्फ रिलायंट यानी कि आत्मनिर्भर बनेगा और जो हमारी ह्यूमैनिटेरियन जो ऑब्लिगेशंस हैं, जो कि मानव आधारित जो हमारे प्रतिबद्धताएं हैं, उनको भी हम फुलफिल इसके अंतर्गत कर पाएंगे। हमारा जो फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स है इस बजट के अंतर्गत जो कि बिल्ड करेगा फाउंडेशन, जो कि प्रीवियस बजट के अंतर्गत एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया था India at the rate hundred, यानी कि इसके अंतर्गत जो हम 2047 के अंतर्गत जब अपना आज़ादी के 100 वर्ष को जब कंप्लीट कर लेंगे तब हमारा भारत प्रॉस्परस और जो इंक्लूसिव इंडिया को हम स्थापित कर पाए होंगे। इसके अलावा इस बजट से संबंधित कुछ स्टैटिस्टिक्स के बारे में हम जान लेते हैं। जो टोटल रिसीप्ट्स है, जो अदर देन बोरोइंग और जो टोटल एक्सपेंडिचर्स है उसके बारे में अगर बात करें तो जो टोटल रिसिप्ट्स है अदर देन बोरोइंग वह है आपकी 27.2 लाख करोड़ और जो आपकी जो एक्सपेंडिचर है टोटल एक्सपेंडिचर वह है 45 लाख करोड़। इसके अलावा जो नेट टैक्स जो रिसिप्ट्स है वह आपकी two twenty three point three lakh crore है। जो फिस्कल डेफिसिट है वह 9% ऑफ जीडीपी इसके अंतर्गत एस्टिमेट किया गया है। इसके अलावा जो बेनिफिट है इकोनॉमी का, इसके अंतर्गत जो फंड कराए जाएंगे जो प्राइवेट प्लेयर्स को इसके अंतर्गत प्रोवाइड कराने का लक्ष्य रखा गया है और जो गवर्नमेंट है उसने डिसाइड किया है कि वह कंटिन्यू पाथ पर रहेगी जो फिस्कल कंसोलिडेशन का यानी जो राजकोषीय जो समेकन का जो सिद्धांत उसने लागू किया है तो उसके अंतर्गत वह लगातार उस पाथ पर चलती रहेगी, जिससे कि जो फिस्कल डेफिसिट है जो लगातार हमारा बढ़ रहा है तो उसको हम 2025-26 तक 4.5% तक ला सके, जो कि हमारी एफआरबीएम एक्ट के अंतर्गत जो प्रतिबद्धताएं हैं सरकार की, जो फिस्कल रेस्पॉन्सिबल बजट मैनेजमेंट के अंतर्गत जो प्रतिबद्धताएं हैं 2003 के एक्ट के दौरान, तो इसके अंतर्गत वह अपनी प्रतिबद्धता को पूरा करना चाहता है 2025-26 तक। इसके अलावा जो 2023-24 में जो फिस्कल डेफिसिट है इसको जो डेटेड सिक्योरिटी जो एस्टिमेटेड इसको किया गया है वह 11.8 लाख करोड़ किया गया है। इसके अलावा जो बैलेंस जो फाइनेंसिंग होगी वो एक स्मॉल सेविंग्स और अदर सोर्सेज से भी की जाएगी। तो इस तरीके से जो टोटल बोरोइंग की जाएगी वह लगभग 15.4 लाख करोड़ के आसपास रखी जाएगी। साथ ही साथ इस बजट की खासियत ये रही कि इसमें जो गवर्नमेंट ने लगातार जैसे कि कैपिटल एक्सपेंडिचर को लगातार बढ़ाते आ रहे हैं, तो इसने जो कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ाया है जो कि 10 लाख करोड़ के आसपास हो गया है, जो कि मोर देन डबल हो गया है 2020-21 से अगर हम कंपेयर करें तो। और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है ये एक तरीके से जो बिल्डिंग जो प्रोडक्टिव जो हमारे एसेट्स हो सकते हैं उनके लिए इसको इन्वेस्ट किया जाता है, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया था। इसके अलावा ये एक हमें ग्रेटर रिटर्न देता है इकोनॉमी को। जैसे कि अगर हम बात करें, अगर हम कैपिटल एक्सपेंडिचर का 100 रुपये करते हैं तो उसका जो गेन होता है हमें 250 रुपये तक होता है, जबकि जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है अगर हम उसको इन्वेस्ट करते हैं तो उसका जो गेन होता है बट 100 रुपये से ही कम हमें हो पाता है।
इसके अलावा अगर हम बात करें जो पर्सनल इनकम टैक्स से संबंधित, तो जो रिबेट लिमिट को इसमें जो नए टैक्स रिजीम के अंतर्गत इसको इंक्रीज कर दिया गया है सात लाख तक। इसका मतलब यह है कि जो नई टैक्स रिजीम होगी इसके अंतर्गत जो सात लाख तक की जो इनकम होगी उसको कोई भी टैक्स देना इसके अंतर्गत नहीं पड़ेगा। इसके अलावा जो न्यू पर्सनल जो टैक्स रिजीम है इसके अंतर्गत उसको चेंज किया गया है और जो रिड्यूस किए गए हैं नंबर ऑफ स्लैब्स को, इसमें जो स्लैब्स को बना दिया गया है फाइव स्लैब्स इसके अंतर्गत कर दी गई हैं। और इसमें जो टैक्स एग्जेम्पशंस होता है, यानी कि इसमें जो जीरो परसेंट जो टैक्स होता है एग्जेम्पशंस का, उसको बढ़ाकर तीन लाख के आसपास कर दिया गया है। इसके अलावा जो इंडेक्स जो इनडायरेक्ट टैक्स है उसमें भी प्रपोज किया गया है, इसमें एम्फेसाइज किया गया है कि जो टैक्स स्ट्रक्चर है उसको सिंप्लीफाइड किया जाए और जो फ्यूअर जो टैक्स रेट्स हैं वे इसके अंतर्गत जो कई सारी जो टैक्स रेट्स होती हैं उसको कम करके इसमें करने का प्रयास किया गया है, जिससे कि इम्प्रूव किया जा सके टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को। और इसमें जो नंबर ऑफ जो बेसिक अगर हम बात करें तो जो कस्टम ड्यूटी की जो रेट्स है ऑन द गुड्स, तो अदर देन जो टेक्सटाइल और एग्रीकल्चर के, तो इसको रिड्यूस कर दिया गया है। 21 जो पहले हुआ करती थी उनको घटाकर 23 जो इसके अंतर्गत 13 कर दिया गया है। इसके अलावा इसमें जो एमएसएमई है उसको डिस्क्राइब किया गया है। एमएसएमई जो कि हमारी एक इंडिया की ग्रोथ का एक इंजन है और इसमें जो इंडियन इकोनॉमी के अंतर्गत जो बजट प्रोसेस में उनको जो लिमिट है उसको इन्हेंस किया गया है जो माइक्रो एंटरप्राइजेस होती हैं उनके लिए। और इसमें जो सर्टेन जो प्रोफेशनल और जो अवेलिंग जो बेनिफिट्स होते हैं टैक्सेशन से संबंधित, वह भी माइक्रो एंटरप्राइजेस को इसमें दिए गए हैं। इसके अलावा अगर हम कॉर्पोरेशंस की बात करें तो जो नए कॉर्पोरेशंस हैं जैसे उनके अंतर्गत जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज़ करते हैं तो उनको थर्टी फर्स्ट मार्च जो कि नेक्स्ट ईयर थे इनको जो बेनिफिट इसके अंतर्गत जो लोअर टैक्स रेट होती है फिफ्टीन परसेंट, तो उसका बेनिफिट इनको दिया जाएगा। साथ ही साथ जो स्टार्टअप्स के लिए जो बजट ने प्रपोज किया है, जो कि इनका जो इनकम टैक्स बेनिफिट्स इनको मिलता था, तो वो स्टार्टअप्स के लिए जो इस साल इसमें जो समय सीमा खत्म होने वाली थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया है एक साल के लिए और, और जो कि बढ़ा दिया गया है इकतीस मार्च 2024 तक। इसके अलावा इसमें हम देख लेते हैं कि रुपए आता कहाँ से है, यानी कि जो रिसीप्ट है वह कहाँ से आ रही है और जो एक्सपेंडिचर है यानी कि रुपए जाता कहाँ है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये जो सबसे ज़्यादा आता है वह हमारी बोरोइंग्स हमें करनी पड़ती है। जो बोरोइंग्स और जो हमारी अदर लाइबिलिटीज़ हैं उससे हमें 34% इससे हमारा रुपया आता है। इसके अलावा सेकेंडली जो अगर हम बात करें तो जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स से हमारा 17% इसमें रेवेन्यू जनरेट होता है। फिर उसके बाद इनकम टैक्स और जो कॉर्पोरेट टैक्स हैं वह हमारे एक महत्वपूर्ण सोर्स हैं रुपीस के, जिसमें हमारा 15% इनकम टैक्स से और कॉर्पोरेट टैक्स से 15%।
इसके अलावा यूनियन जो एक्साइज जो ड्यूटी होती है वह सेवन परसेंट उससे आता है और जो नॉन टैक्स रिसिप्ट की जो हमने बात की थी, जो भी फीस लगाई जाती है या जो पेनल्टीज लगाई जाती है, उससे सिक्स परसेंट रेवेन्यू जनरेट होता है और जो कस्टम से जो हमारा फोर परसेंट रेवेन्यू इसके अंतर्गत जनरेट होता है। इसके अलावा जो नॉन डेप्ट जो कैपिटल रिसिप्ट्स होती हैं, जो कि एक तरीके से डिसइन्वेस्टमेंट के रूप में आप जान सकते हैं, तो जो नॉन डेप्ट जो कैपिटल रिसिप्ट्स होती हैं उससे केवल हमारा दो परसेंट इससे जनरेट होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें रुपए जाता कहाँ है, तो सबसे पहले जैसे कि बोरोइंग सबसे ज़्यादा होगी तो इंटरेस्ट पेमेंट भी सबसे ज़्यादा होगा, तो इंटरेस्ट पेमेंट में सबसे ज़्यादा चला जाता है ट्वेंटी परसेंट। फिर स्टेट शेयर देना पड़ता है जो टैक्सेस होते हैं, जैसे कि सेंट्रल गुड सर्विस जो टैक्स होता है, एक स्टेट गुड सर्विस जो टैक्स होता है, तो वह कलेक्ट करके स्टेट को प्रोवाइड कराना पड़ता है, तो 18 परसेंट उसमें चला जाता है। फिर इसके बाद जो सेंट्रल सेक्टर जो स्कीम्स होती है, जिसके अंतर्गत इन स्कीम्स के अंतर्गत 100 परसेंट जो इन्वेस्टमेंट किया जाता है वह सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है, तो इन सेंट्रल सेक्टर स्कीम में 17 परसेंट इसके अंतर्गत रुपया चला जाता है। फिर इसके बाद जो होता है फिर फाइनेंस जो कमीशन के द्वारा जो अदर ट्रांसफ़र उन्होंने सजेस्ट किए होते हैं, जैसे कि 41 परसेंट जो डिविजल पूल होता है हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट का डिविजिबल पूल, तो उसमें से 41 परसेंट ट्रांसफ़र करना होता है स्टेट गवर्नमेंट्स को, तो वह इसके अंतर्गत लगभग 9 परसेंट स्टेट्स के पास चला जाता है। साथ ही साथ जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है, जिसका जो शेयर होता है लगभग 60-40 होता है कई स्कीम्स में, साथ ही साथ कई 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 जगह 50-50 भी ये एक तरीके से होता है। तो जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड जो स्कीम है उसके अंतर्गत 9 परसेंट शेयर उनका खर्च होता है। साथ ही साथ जो हमारी जो अदर एक्सपेंडिचर्स होते हैं आठ परसेंट और जो सब्सिडी दी जाती है, जैसे कि आप फर्टिलाइजर सब्सिडी हो गया या जो गैस पर जो सब्सिडी दी जाती है, तो उसका सात परसेंट इसके अंतर्गत खर्च होता है। और जो पेंशन दी जाती है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को, तो चार परसेंट उसके अंतर्गत खर्च हो जाता है। इसके बाद हम जो डिफरेंट मिनिस्ट्रीज हैं उनके जो जिनको रेवेन्यू एक तरीके से जनरेट किया गया है, यानी कि उनको जो रेवेन्यू अलॉट किया गया है, तो उनके बारे में अगर हम बात करें तो जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है तो उसके अंतर्गत ये रेवेन्यू को इंक्रीज कर दिया गया है। अगर हम 21-22 से देखें तो इसको बढ़ाकर लगभग चार लाख छिहत्तर हज़ार करोड़ कर दिया गया है। ये डिजिट आपको ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको ये ध्यान रखना है इसमें कि बढ़ा है या कम हुआ है। इसके अलावा जो आपके department of agriculture and farmer welfare है, तो उसके लिए भी ये इंक्रीज किया गया है, जो पिछले साल था एक लाख दस हज़ार करोड़, जो बढ़कर एक लाख पंद्रह हज़ार इस, इसके अंतर्गत कर दिया गया है। साथ ही साथ जो department of food and public distribution है, तो उसके अंतर्गत भी ये तीन लाख चार हज़ार करोड़ तीन सौ साठ करोड़ था दो हज़ार इक्कीस बाईस में, जो बढ़कर दो लाख पाँच हज़ार पाँच सौ तेरह करोड़ ये हो गया है। इसके अलावा जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, तो इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत ये कमी सॉरी, इसके अंतर्गत भी ये वृद्धि हुई है दो हज़ार छप्पन करोड़ से ये बढ़ गया है 3,319 करोड़। साथ ही साथ जो ministry of environment forest and climate change है तो इसके अंतर्गत तो हमें बढ़ाना ही पड़ेगा क्योंकि कई सारी प्रतिबद्धताएं हैं जो एनवायरनमेंट से संबंधित उनको हमें फुलफिल करना है, तो उसके लिए ये बढ़ा दिया गया है 2478 करोड़ से तीन हज़ार उन्यासी करोड़। इसी तरीके से जो ministry of animal husbandry and dairying है तो इसके अंतर्गत भी आपका ये इसमें बढ़ाया गया है। और department of health and service की अगर हम बात करें तो इसमें जो टेन हज़ार करोड़ इसके अंतर्गत और दिए गए हैं इस लास्ट बजट से अगर हम कंपेयर करें तो उसके लिए, और इसमें जो छियासी हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ इसके अंतर्गत अलॉट किए गए हैं। और जो वाटर रिसोर्सेस है उसके अंतर्गत भी इसको बढ़ाया गया है। इसके इसके साथ ही इस बजट के अंतर्गत जो सेवन प्रायोरिटीज जो इस बजट के अंतर्गत निर्धारित की गई, क्योंकि जो हमारा जो अमृत काल चल रहा है 2023 को जब हम पिचहत्तरवीं बरसी बनाएंगे अपनी आज़ादी की, तो इसके अंतर्गत हमारे कुछ सात फैक्टर्स इसके अंतर्गत इस बजट में निर्धारित किए गए हैं, सात हमारी प्राथमिकताएं निर्धारित की गई हैं जिसके अंतर्गत हमने कुछ इनिशिएटिव लिए हैं और भी इनिशिएटिव आगे लिए जाएंगे। और ये जो सात जो प्रायोरिटी सेक्टर हैं जिसमें इंक्लूसिव डेवलपमेंट यानी कि जो समावेशी विकास, साथ ही साथ जो अंत्योदय की जो अवधारणा है गांधी जी की कि रीचिंग द लास्ट माइल यानी कि जो अंतिम अंतिम जो पायदान पर बैठा हुआ जो व्यक्ति है उस तक भी योजनाओं का लाभ पहुंचे। साथ ही साथ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है और जो इन्वेस्टमेंट है वह, साथ ही साथ जो हमारा पोटेंशियल है उसको हम अनलीश करें, ग्रीन ग्रोथ करें, यूथ की पावर है क्योंकि हम हम डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्थिति में हैं, जननांकीय जो लाभांश की स्थिति में है, तो इस स्थिति में हमारी यूथ की पॉपुलेशन ज़्यादा है और उसको यूटिलाइज करने का प्रयास इसके अंतर्गत किया जाना चाहिए। तो इसके अंतर्गत ये भी एक प्रायोरिटी में रखा गया है और साथ ही साथ जो फाइनेंशियल सेक्टर है उसको, तो इस तरीके से इसमें जो सात सेक्टर इसको प्रायोरिटी में रखे गए हैं जिसको SAPTARISHI के रूप में इसमें डिनोट किया गया है। इसके अंतर्गत हम वन बाई वन करके इन सेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट के बारे में बात करें, जो समावेशी विकास के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें समावेशी विकास तभी हो सकता है जब हम एग्रीकल्चर सेक्टर पर ध्यान दें, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर के अंतर्गत जो हमारी जो भारत की जो पॉपुलेशन है लगभग 54% जो पॉपुलेशन है जो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से उस पर निर्भर करती है। लेकिन इसके अंतर्गत एनोमली यानी कि जो विडंबना ये है कि ये हमारी जीडीपी में केवल 19% ही कंट्रीब्यूशन कर पाता है। तो इसके अंतर्गत सरकार ने इनिशिएटिव लिया है digital public infrastructure for the agriculture के लिए। अगर हम बात करें इसके अंतर्गत एक ओपन सोर्स और ओपन स्टैंडर्ड्स जो कि इंटरऑपरेबल होगा पब्लिक गुड्स के लिए, इसको तैयार किया जाएगा और इसके अंतर्गत ये प्रोवाइड कराएगा फार्मर को कि जो भी इनको इन्फॉर्मेशन सर्विसेज चाहिए इनकी क्रॉप प्लानिंग के लिए यानी कि इनके फसल की प्लान बनाने के लिए, तो इनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई जाएगी।
साथ ही साथ इनका जो फार्म इनपुट कैसा होना चाहिए, क्या उसमें कितना इरिगेशन कराना चाहिए, क्या उसमें कितना फर्टिलाइज़र यूज किया जाना चाहिए, तो इसके लिए भी इसमें जो इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ ही साथ क्रेडिट और जो इंश्योरेंस से संबंधित इन्फॉर्मेशन भी इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से इनको प्रोवाइड कराई जाएगी। इसके अलावा इसमें जो सेकंड है एग्रीकल्चर क्रेडिट, इसके अंतर्गत जो क्रेडिट जो टारगेट है इस साल बढ़ाकर इसमें बढ़ा दिया गया है और ये कितना कर दिया गया है, 20 लाख करोड़ तक का इसके अंतर्गत एग्रीकल्चर क्रेडिट प्रोवाइड कराया जाएगा इस ईयर के अंतर्गत। साथ ही साथ इसमें जो फोकस किया गया है, जो इसके अलाइड सेक्टर होते हैं एग्रीकल्चर के, एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी एंड फिशरीज को भी इसके अंतर्गत शामिल किया गया है। साथ ही साथ जो आत्मनिर्भर जो हॉर्टिकल्चर जो क्लीन प्लांट प्रोजेक्ट है उसके अंतर्गत जो अवेलेबिलिटी है, जो डिसीज फ्री जो हॉर्टिकल्चर इसकी प्लांटिंग की जाए, हॉर्टिकल्चर के अंतर्गत आपके जो फल होते हैं या जो फूल होते हैं जो आपके एस्थेटिक पर्पस के लिए यूज किए जाते हैं, तो इसका इसके अंतर्गत इनको उगाया जाता है, तो उनको एक डिसीज फ्री हो और उनकी क्वालिटी इसके अंतर्गत इम्प्रूव की जा सके, इसके लिए आत्मनिर्भर हॉर्टिकल्चर क्लीन प्लांट प्रोग्राम चलाया जा रहा है। इसके अलावा जो एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड है, जो कि एक तरीके से सेटअप किया गया है, जिससे जो एग्री स्टार्टअप करना चाहते हैं जो हमारे यूथ हैं, तो वो स्टार्टअप करना चाहते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर के अंतर्गत, तो उनके लिए एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड इसके अंतर्गत निर्धारित किया गया है। साथ ही साथ ये जो प्रोडक्टिविटी है, जो आपकी स्टेपल्स जो कॉटन्स होती हैं, उसकी प्रोडक्टिविटी उसको इन्हेंस करने के लिए इसमें प्रयास किया जाएगा, क्योंकि जो हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है वह कुछ समय से पिछड़ती जा रही है, तो उसको प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट ने इसके अंतर्गत क्लस्टर बेस्ड और जो वैल्यू चेन अप्रोच के आधार पर इसमें जो पब्लिक प्राइवेट और जो पार्टनरशिप होती है, कोलेब्रेशन होता है प्राइवेट और पब्लिक का, तो उसके थ्रू इसमें जो इनपुट जो सप्लायर्स हैं इसको इसमें जोड़ने का प्रयास किया जाएगा और उनकी जो प्रोडक्टिविटी है जो स्टेपल कॉटन की, तो उसको इंक्रीज करने का इसके अंतर्गत प्रयास किया जाएगा। इसके अलावा जो ग्लोबल हब है इंडिया एक मिलेट्स का, यानी कि जो श्री अन्न जिसके नाम से जाना जाता है, तो ये भारत जो है हम ग्लोबल हब है मिलेट्स के। ये इंडिया एक लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, साथ ही साथ सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है जो श्री अन्न होते हैं, जो कि मिलेट्स होते हैं, बाजरा रागी इसके अंतर्गत जो आते हैं, जो मोटे अनाज होते हैं इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं, तो इसके अंतर्गत ये हमारा एक ग्लोबल हब है इंडिया। साथ ही साथ ये एक जो श्री अन्न होता है, ये एक जो Indian Institute of Millet Research जो कि हैदराबाद में स्थित है, ये आपसे मैं पीटी से पीटी में पूछा जा सकता है पीसीएस के, कि जो इंडियन इंस्टीट्यूट मिलेट रिसर्च है वह कहाँ पर स्थित है, तो ये आपके हैदराबाद में स्थित है, जो कि सपोर्ट करेगा जो सेंटर ऑफ जो एक्सीलेंस है आर एन डी, और जो कि मिलेट्स पर जो आर एन डीज करते हैं उनको ये एक सपोर्ट करेगा। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूएन के द्वारा भी जो 2023 का जो वर्ष है international year of the millets के रूप में इसको मनाया जा रहा है।
इसके अलावा इसमें जो पीएम का एक कोट है जो मिलेट से संबंधित, उन्होंने ये कहा कि जो इंडिया सबसे आगे है कि मिलेट को वो पॉपुलराइज करने के लिए, और साथ ही साथ इसका जो कंजप्शन है जो कि एक न्यूट्रिशनल फूड होता है और जो कि फूड सिक्योरिटी निर्धारित करेगा और जो वेलफेयर ऑफ द फार्मर के लिए भी ये काम कर सकता है। इसके अलावा एक नई सब स्कीम है जो कि आपकी पीएम मत्स्य संपदा योजना चल रही है उसके अंतर्गत, जो कि एक फर्दर इनेबल करेगी जो एक्टिविटी है हमारे जो मछुआरे हैं, जो फिशरमैन्स हैं, जो आपके फिश वेंडर्स हैं और जो माइक्रो एंड स्मॉल इंटरप्राइजेस हैं, तो उनको एक तरीके से वैल्यू चेन एफिशिएंसी है उनको प्रोवाइड कराई जाएगी और वो एक्सपेंड कर सकेंगे अपनी मार्केट को। तो ये हमने बात की जो प्रायोरिटी वन है इंक्लूसिव डेवलपमेंट के अंतर्गत एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में। इसके अलावा जो प्रायोरिटी वन इंक्लूसिव डेवलपमेंट के अंतर्गत जो सेकंड है वह आपका है एजुकेशन। और एजुकेशन कब होगी? जब अच्छे टीचर होंगे। तो सबसे पहले इसमें टीचर की ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी, जो कि एक तरीके से इनोवेटिव करिकुलम तैयार किया जाएगा। इस तरीके का कंटिन्यूस जो प्रोफेशनल डेवलपमेंट है इसके अंतर्गत इंश्योर किया जाएगा और आईसीटी इंप्लीमेंटेशन के माध्यम से इनका जो टीचर की ट्रेनिंग है वह इंश्योर कराई जाएगी। इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट इंस्टीट्यूशन है एजुकेशन के, उनको लिए एक तरीके से ट्रेनिंग ऑफ एक्सेलेंस वहाँ पर प्रोवाइड कराने का इसमें प्रयास किया जाएगा और एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एक district institution of education and training को स्थापित करने का प्रयास इसके अंतर्गत किया जाएगा। इसके अलावा जो national digital library for children and adolescents के लिए है, तो ये एक सेटअप की गई है कि फैसिलिटेट कर सके अवेलेबिलिटी ऑफ जो क्वालिटी बुक्स हैं इसके अंतर्गत उनको प्रोवाइड कराई जा सके। साथ ही साथ जो स्टेट और पंचायत लेवल पर जो इंकरेज किया जा रहा है कि जो फिजिकल लाइब्रेरीज हैं जो कि एक्सेस कर सकें डिजिटल रिसोर्सेज को उन लाइब्रेरीज के अंतर्गत, तो इसके अंतर्गत फिजिकल लाइब्रेरीज भी पंचायत के स्तर पर डेवलप करने का प्रयास एजुकेशन सेक्टर में किया जा रहा है। इसके अलावा जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट के अंतर्गत जो थर्ड है वह है आपका हेल्थ, जिसके अंतर्गत नर्सिंग कॉलेज हैं जो कि 157 जो न्यू नर्सिंग कॉलेज स्थापित किए जाएंगे। जो भी 157 जो मेडिकल कॉलेज हैं तो उनके कोलोकेशंस में ही इन नर्सिंग कॉलेज को स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा जो सिकल सेल जो एनीमिया जो एलिमिनेशन मिशन रखा गया है और इस जो मिशन की जो एंड करना है हमें 2047 तक इसको पूरी तरीके से एलिमिनेट करना है। इसको लॉन्च किया गया है जिससे कि इससे संबंध में अवेयरनेस स्थापित की जा सके, उनकी स्क्रीनिंग की जा सके सात करोड़ पीपल्स की जो कि जीरो से चालीस ईयर के बीच के एज ग्रुप के हैं और उनकी काउंसलिंग भी इसके अंतर्गत की जा सके। इसके अंतर्गत प्रॉब्लम ये होती है सिकल सेल जो एनीमिया होता है उसके अंतर्गत जो हीमोग्लोबिन होता है तो वह सिकल हो जाता है, यानी कि वह सिकुड़ जाता है, तो जिसके कारण से जो वो ऑक्सीजन को कैरी करता है और जो हमारे विभिन्न बॉडी पार्ट्स हैं उसके अंतर्गत संचरित करता है तो वह इसके अंतर्गत नहीं कर पाता, जिसके कारण से वह जो मरीज होता है वह एनीमिया उसके अंतर्गत हो जाता है, यानी कि उसका वेट उसमें कम होने लगता है और उसमें पोषण स्तर भी उसका लगातार गिरता जाता है। तो इसको एलिमिनेट करना है हमें 2047, जब हम आपके आज़ादी के 100 ईयर्स सेलिब्रेट कर रहे होंगे तब।
इसके अलावा फार्मा इनोवेशंस भी, क्योंकि फार्मा में हम काफ़ी ज़्यादा अपग्रेड हैं और जो आर एन डी है फार्मास्यूटिकल्स की, जो सेंटर ऑफ एक्सेलेंस स्थापित करके इसको प्रमोट करने का प्रयास किया जाएगा। तो ये हमने बात की प्रायोरिटी वन इंक्लूसिव डेवलपमेंट के बारे में। अब चलते हैं जो अमृत काल का जो सेकंड है SAPTARISHI के अंतर्गत, वह है आपकी रीचिंग द लास्ट माइल, यानी कि जो आपके अंतिम पायदान पर जो बैठा जो व्यक्ति है उस तक भी हमारी जो योजनाएँ हैं उसका लाभ पहुंचना चाहिए। अगर हम बात करें लास्ट माइल पे तो सबसे पहले हमारी जो नाम याद आता है वह हमारे ट्राइबल्स का नाम आता है, क्योंकि जो हमारी जो मुख्य धारा है, जो हमारी डेवलपमेंट की जो मुख्य धारा है, उससे ट्राइबल्स लोग नहीं जुड़ पाए हैं। तो इसलिए हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि इन ट्राइबल्स को भी इनमें जो मुख्य धारा में जोड़ा जाए। ये सबसे पहले इसमें जो ट्राइबल वेलफेयर के बारे में जो बात की गई है, जैसे कि जो एस्पिरेशनल जो डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम था तो उसी की तर्ज पर अभी हाल ही में एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम भी इसके अंतर्गत स्थापित किया गया है। और इसके अंतर्गत जो ब्लॉक होंगे 500 ब्लॉक्स के अंतर्गत इसको स्थापित किया जाएगा। इसमें जो 500 ब्लॉक्स के अंतर्गत एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम को इसमें स्थापित किया जाएगा। और इसमें जो असेंशियल जो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं जो मल्टीपल डोमेन्स के अंतर्गत, तो इसके अंतर्गत उनको प्रोवाइड कराई जाएंगी। इसके अलावा प्रधानमंत्री जो आपकी पीवीटीजी डेवलपमेंट मिशन चलाया जा रहा है तो वह भी इसके अंतर्गत किया गया, जो कि एक प्रोवाइड कराएगा जो पीवीटीजी जो फैमिलीज हैं उनके लिए हैबिटेशन और साथ ही साथ उनको जो बेसिक फैसिलिटीज़ हैं, यानी कि उनकी वाटर की रिक्वायरमेंट है या उनकी सेफ हाउसिंग और क्लीन ड्रिंकिंग वाटर की जो उनकी सैनिटेशन और जो उनकी एजुकेशन और हेल्थ से संबंधित जो ज़रूरतें हैं उनको फुलफिल करने का प्रयास किया जाएगा। ये जो मिशन है ये चलाया जा रहा है development action plan for the scheduled tribes के अंतर्गत। अगर हम बात करें पीवीटीजी के बारे में तो इसका फुल फॉर्म होता है पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। इसके अंतर्गत अगर हम बात करें तो जो इसको इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया था और इसको इंट्रोड्यूस किया गया था देवार कमीशन की सिफारिश के अनुसार। इसमें क्योंकि जो वल्नरेबल जो ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं उसके अंतर्गत भी आपके जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं उसके अंतर्गत भी कुछ ऐसे वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं जिन तक पहले फंड पहुंचाया जाता था लेकिन वह उन तक नहीं पहुंच पाता था। उसमें कुछ ट्राइबल के अंतर्गत भी कुछ ऊपर की जो कैटेगरी थी उन तक ही इस फंड को, इनकी जो सम, जो सुविधाएं थी वह इन्हीं को ही मिल पाती थी। तो इसलिए जो नीचे लेवल पर ट्राइबल ग्रुप्स के अंतर्गत भी जो वल्नरेबल रूप में स्थापित थे तो उन तक इस जो योजनाओं का लाभ पहुंच सके तो इसके लिए इनको एक अलग ग्रुप में डिफाइन किया गया और ये डिफाइन किया गया था देवार कमीशन की सिफारिश पर। अगर हम बात करें पूरे इंडिया के अंतर्गत तो लगभग 75 जो पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं और सबसे ज़्यादा अगर स्टेट में अगर हम बात करें तो उड़ीसा के अंतर्गत सबसे ज़्यादा पर्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो ट्राइबल ग्रुप्स की एजुकेशन के लिए एक एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल स्थापित किए गए हैं और इनके अंतर्गत जो सेंट्रल रिक्रूट करेगा लगभग thirty eight eight hundred thousand जो टीचर्स हैं इनके जो सपोर्ट करेंगे इसके स्टाफ्स को एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल के अंतर्गत। और अगर हम बात करें पूरे इंडिया के अंतर्गत लगभग 740 एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स हैं, जो कि लगभग इसमें जो साढ़े तीन लाख से ज़्यादा ट्राइबल स्टूडेंट्स हैं वह इससे फैसिलिटेट होते हैं। तो इसके अंतर्गत सबसे पहले हमने बात की ट्राइबल वेलफेयर के बारे में। इसके बाद अगर हम देखें तो वाटर से संबंधित जो वाटर है, जो ड्रॉट प्रोन एरिया है, यानी कि जो सूखा प्रभावित क्षेत्र है, उसके अंतर्गत वाटर को अवेलेबल कराया जाए। और इसके अंतर्गत जो कर्नाटक का जो रीजन है, जो सेंट्रल असिस्टेंस प्रोवाइड कराएगा, जो अपर भद्रा जो प्रोजेक्ट चल रहा है कर्नाटक के अंतर्गत, जिससे वहाँ की जो माइक्रो इरिगेशन की जो समस्या है वह इसके अंतर्गत सॉल्व की जा सकेगी। इसके अलावा हाउसिंग से संबंधित अगर हम बात करें तो पीएम आवास योजना के अंतर्गत जो इस आवास योजना में इन्हेंस किया गया है इसको 66% तक, और जो कि इसके अंतर्गत प्रोवाइड कराए गए हैं 79,000 करोड़। और जो लैंग्वेज एंड इंस्क्रिप्शन से संबंधित अगर हम बात करें, जो हमारी भाषा है, जो हमारी लिपि है, उससे संबंधित, तो इसके लिए एक योजना चलाई गई है भारत श्री, जिसका पूरा नाम है Bharat Sarad repository of the inscriptions. तो इसके अंतर्गत किया क्या जाएगा कि ये सेटअप करेगा डिजिटल एपिग्राफी म्यूजियम को, जो कि डिजिटाइज करेगा लगभग एक लाख से ज़्यादा जो एंशिएंट हमारी इंस्क्रिप्शंस हैं उनके अंतर्गत जो फर्स्ट स्टेज में इसमें इंस्क्रिप्शन जो हमारी लिपि है इसके अंतर्गत डिजिटाइज उनको किया जाएगा। इसके अलावा जो लास्ट माइल तक कनेक्टिविटी के लिए हमें जो रीचिंग द लास्ट माइल के अंतर्गत क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम भी है, जो कि सपोर्ट करेगा पुअर जो प्रिजनर्स हैं, जो कि एक तरीके से काफ़ी गरीब हैं, जो अपनी जमानत का बेल कराने के लिए, अपनी जमानत के लिए पैसे नहीं दे सकते, तो उनको एक तरीके से इसके अंतर्गत फैसिलिटेट उनको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। इसके अलावा ई कोर्ट से संबंधित जो इफिशियंट आपके एडमिनिस्ट्रेशन है और जस्टिस है, उसमें जो फेज थ्री के अंतर्गत ई कोर्ट्स को प्रोजेक्ट को इसके अंतर्गत लॉन्च किया गया है। साथ ही साथ अगर हम बात करें, ये हमने बात कर ली दो प्रायोरिटीज़ के बारे में SAPTARISHI के अंतर्गत। अब हम बात करें प्रायोरिटी थ्री की, तो जिसके अंतर्गत इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि अवसंरचना और जो निवेश यानी कि इन्वेस्टमेंट के बारे में बात की गई है। जो इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करें तो जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, जो कि ड्राइवर होता है ग्रोथ एंड जॉब्स का, जैसे कि हमने अभी बात की थी, जो कि कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो फ्यूचर की हमारी एक तरीके से एसेट जनरेट करता है, तो जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है वह लगातार बढ़ा है 2019-20 से और ये लगभग 10 लाख करोड़ के आसपास पहुंच गया है। इसके अलावा जो इफेक्टिव जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वह भी इसके अंतर्गत ग्रांट, ग्रांट इन एड किया जाता है जो स्टेट्स को, तो वह भी इसके अंतर्गत लगभग बढ़ा है और सपोर्ट किया गया है स्टेट को कि वे कैपिटल इन्वेस्टमेंट को अपने स्तर पर भी बढ़ाएं और इन्हेंस किए जा रहे हैं opportunity for the private investment in the infrastructure, कि जो हमारे प्राइवेट जो हमारे जो दिग्गज समूह हैं वह भी आकर इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत इसमें इन्वेस्ट करें। इसके अलावा अगर हम बात करें इसमें सेकंड तो इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो ये जो हमारी मास्टर लिस्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो उसको हार्मोनाइज करने का इसके अंतर्गत प्रयास किया गया है। जो भी हमारा जो सेक्टर है एलिजिबल होता है फाइनेंशियल असिस्टेंस के फ्रॉम द जो हमारा आईआईएफसी है उसके अंतर्गत तो इसको हार्मोनाइज लिस्ट इसके अंतर्गत इंफ्रास्ट्रक्चर की इसमें जनरेट की गई है, जैसे कि जो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर हैं ट्रांसपोर्टेशन, एनर्जी और वाटर, तो इनको एक हार्मोनाइज्ड वे में तैयार करने का प्रयास किया जाएगा। साथ ही साथ इसको रिव्यू किया जाएगा एक एक्सपर्ट कमेटी के द्वारा। साथ ही इसमें जो लैब ग्रोन जो डायमंड्स होते हैं, ये जो लैब ग्रोन जो डायमंड्स होते हैं, जो नेचुरल जो डायमंड्स होते हैं उससे डिफरेंट होते हैं। इसको एक लैब के अंतर्गत तैयार किया जाता है with the help of technology से। तो इसके अंतर्गत जो टेक्नोलॉजी और इनोवेशंस होता है, ये एक बढ़ता हुआ सेक्टर है, एक इमर्जिंग सेक्टर है, जो कि हाई एम्प्लॉयमेंट और इसके अंतर्गत पोटेंशियल, जो हाई एम्प्लॉयमेंट का पोटेंशियल है। साथ ही साथ ये इनकरेज करेगा जो इंडिजिनियस जो प्रोटेक्शन है, जो आपके जो लैब ग्रोन डायमंड्स को, जो कि रिड्यूस करेगा इंपोर्ट डिपेंडेंसीज है इसके रिसर्च और डेवलपमेंट से संबंधित, तो इसको इम्प्रूव करने का इसमें प्रयास किया जाएगा। साथ ही साथ इसमें प्रोवाइड कराया जाएगा एक आईआईटी का फॉर फाइव ईयर्स, यानी कि एक आईआईटी का इसके अंतर्गत रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ाने के लिए इसमें प्रमोट किया जाएगा पाँच साल तक। इसके अलावा इस प्रायोरिटी थ्री के अंतर्गत ही अर्बनाइजेशन की अगर हम बात करें तो सस्टेनेबल सिटीज़ बनाने का प्रयास किया जाएगा। जो स्टेट्स हैं और जो सिटीज़ हैं, इंकरेज किया जाएगा कि एक सस्टेनेबल सिटीज़ तैयार की जा सके कल के लिए, जिसका मतलब यह है कि एक इफिशियंट यूज किया जा सके इन रिसोर्सेज का। साथ ही साथ हम अपना जो रिसोर्सेज का यूज कर रहे हैं, हम अपनी फ्यूचर जनरेशन्स को भी उन रिसोर्सेज को सौंप सकें। इसके अलावा अर्बनाइजेशन के लिए एक अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड भी तैयार किया गया है, यूआईडीएफ, जो कि आपके जो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड था उसी की तर्ज पर इसको बनाया गया है, जो कि एक एस्टेब्लिश किया गया है थ्रू द यूज ऑफ जो प्रायोरिटी सेक्टर जो लैंडिंग होती है उसके शॉर्टफॉल के कारण इसको इसमें यूज किया जाएगा। इसके अलावा ये किया जाएगा आपके नेशनल हाउसिंग बैंक के द्वारा। साथ ही साथ जो अर्बन सैनिटेशन है, जो कि अर्बन की जो सफाई है, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा होता है, क्योंकि जो सारी जो सिटीज़ हैं, टाउन्स हैं, इनेबल करेंगे हंड्रेड परसेंट जो मैकेनिकल जो डिसलजिंग होती है, जो कि सेप्टिक टैंक्स के अंतर्गत, क्योंकि जो हमारे जो मैन होल्स होते हैं उसके अंतर्गत कभी-कभी हमारे ह्यूमन को, जो हमारे जो वर्कर्स होते हैं सैनिटेशन वर्कर, तो उनको मैन होल में खुद जाकर वहाँ पर सफाई करनी होती है, जिसके कारण से कई बार तो उनकी मौत तक हो जाती है। तो इसलिए इस ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है कि उनको मैकेनाइज्ड करना होगा, जो मैन, मैन होल के अंतर्गत जो सफाई की जाती है उसको मैकेनाइज्ड वे में इनको प्रमोट करना होगा स्टेट के लेवल पर। इसके अलावा इसमें एनहेंस किया जाएगा फोकस की प्रोवाइड करा सके scientific management of dry and जो वेट वेस्ट है उसके इसको मैनेजमेंट किस तरीके से किया जाए, तो इस पर भी इसमें फोकस किया जाएगा। इसके अलावा लॉजिस्टिक्स के स्तर पर अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट में, तो जो 100 क्रिटिकल जो ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, जो कि आपकी last and first mile connectivity को प्रमोट करते हैं, जैसे कि पोर्ट का डेवलपमेंट हो गया या कोल, स्टील और जो फर्टिलाइजर्स हैं, फूड ग्रोन ग्रेन जो सेक्टर हैं, उनको इसके अंतर्गत आइडेंटिफाई किया गया है लॉजिस्टिक सेक्टर के अंतर्गत।
साथ ही साथ जो रेलवेज हैं, इसमें जो रेलवे के अंतर्गत हाईएस्ट एवर जो कैपिटल जो आउटले है लगभग 2.40 लाख करोड़ का इसके अंतर्गत प्रोवाइड कराया गया है रेलवेज को। साथ ही साथ रीजनल कनेक्टिविटी के लिए 50 एडिशनल एयरपोर्ट, हेलीकॉप्टर हेलीपोर्ट्स, साथ ही साथ जो वाटर एरोड्रम्स होते हैं उनको डेवलप किया जाएगा और जो एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स और इसमें जो रिवाइव किए जाएंगे जो इम्प्रूव करेंगे रीजनल एयर कनेक्टिविटी को भी इम्प्रूव करने का इसके अंतर्गत प्रयास किया जाएगा। तो ये हमने डिस्कस कर चुके हैं जो SAPTARISHI के अंतर्गत प्रायोरिटी 3 को। इसके बाद हम देख लेते हैं प्रायोरिटी 4 को, जिसके अंतर्गत जो हमारा पोटेंशियल है उसको हम अनलीच कर सके। तो इसके अंतर्गत सबसे पहला जो है वह है डिजिटाइजेशन। इसके अंतर्गत जो एंटिटी डिजी लॉकर को इसमें स्थापित किया गया है, जिसके अंतर्गत जो एंटिटी डिजी लॉकर होगा जो सेटअप किया जाएगा और जो यूज किया जाएगा एमएसएमई के द्वारा। इसके अंतर्गत जो लार्ज बिजनेसेस हैं, जो कि चैरिटेबल जो ट्रस्ट होती हैं, इससे जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसको वे शेयर कर सकते हैं और जो ऑनलाइन सिक्योरली एक तरीके से उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया जाएगा एंटिटी डिजी लॉकर के द्वारा। इसके अलावा हम 5G को अपने देश में इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, तो अभी एक 5G labs तैयार की जाएंगी जिसके अंतर्गत 100 लैब्स बनाई जाएंगी जो कि डेवलप करेंगी एप्लीकेशन जो कि यूज करेंगी 5G services का करते हुए ऐसी एप्लीकेशन को डेवलप करने का प्रयास इसके अंतर्गत किया जाएगा। साथ ही साथ इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशन भी डेवलप किए जाएंगे 5G technology पर। इसके साथ ही अगर हम प्रायोरिटी 5 के बारे में बात करें तो ग्रीन ग्रोथ इसके अंतर्गत SAPTARISHI के अंतर्गत शामिल है, जिसमें एनवायरनमेंट कंजर्वेशन की बात की जाती है। जिसमें ग्रीन ग्रोथ की अगर आप बात करें तो जो लाइफ है यानी कि जो लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, इसके अंतर्गत जो भारत के द्वारा 2021 में जो ग्लासगो में जो कोप 26 हुआ था तो उसके अंतर्गत भारत के द्वारा ही इसको इंट्रोड्यूस इसके अंतर्गत कराया गया था। और इसके अंतर्गत ये प्रयास किया जाएगा कि इस तरीके की लाइफ को जिया जाए कि जो हमारा जो सस्टेनेबल हो और आगे हमें किसी भी रिसोर्सेज को जो ट्रांसफ़र करना है अपनी अगली पीढ़ी को, तो वह उसको हम ट्रांसफ़र कर सकें, उसका और अत्यधिक दोहन हम ना करें और उसको एक सस्टेनेबल वे में हम आगे लेकर जाएं। इसके अलावा जो पंचामृत है जो कि ग्लासगो के अंतर्गत ही 2021 में जो कोप 26 हुई तो उसके अंतर्गत ही भारत के द्वारा पंचामृत के लक्ष्य को रखा गया था, जिसके अंतर्गत ये फर्स्ट इसके अंतर्गत रखा गया था पंचामृत, यानी इसमें 5 इनिशिएटिव इन्होंने निर्धारित किए गए थे भारत के द्वारा, जिसमें फर्स्ट में उन्होंने कहा था कि जो 2030 तक हम लगभग 500 गीगावाट जो हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट है उसको नॉन फॉसिल फ्यूल से जनरेट करेंगे। इसके अलावा 2030 तक ही हम हमारी जो 50% जो रिन्यूएबल जो हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट है उसको रिन्यूएबल एनर्जी से पूरा करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ जो हमारी टोटल जो आपकी कार्बन एमिशन जो रिडक्शन है वह 2030 तक हम 1 बिलियन टन कम करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ जो रिडक्शन करेंगे जो कार्बन इंटेंसिफाई जो हमारी इकोनॉमी है उसको 45% तक लाने का प्रयास करेंगे 2030 तक।
जो कि आपकी लेवल कहाँ से काउंट होगी, 2005 के लेवल से हम उसको 45% कम करने का प्रयास करेंगे 2030 तक। तो ये हो गए चार लक्ष्य। साथ ही साथ एक नेट जीरो कार्बन एमिशन का लक्ष्य रखा गया है, जो कि हम नेट जीरो कार्बन को एमिशन को 2017 तक अचीव कर लेंगे। तो इस तरीके से पंचामृत के अंतर्गत पांच इनिशिएटिव भारत के द्वारा जो कोप 26 हुई थी उस ग्लासगो के अंतर्गत, तो उसके अंतर्गत भारत के द्वारा निर्धारित किए गए। इसके अलावा इसमें जो एनवायरनमेंट कंजर्वेशन के अंतर्गत बैटरी एनर्जी स्टोरेज प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो बैटरी एनर्जी स्टोरेज जो सिस्टम है, इसकी जो कैपेसिटी को 4000 मेगावाट के पास ले जाया जाएगा, जो कि सपोर्ट करे किया जाएगा वायबिलिटी गैप फंडिंग के द्वारा। और इसमें जो डिटेल जो फ्रेमवर्क है इसको पंप किया जाएगा स्टोरेज प्रोजेक्ट के अंतर्गत, जो कि इसके अंतर्गत फॉर्मुलेट बाद में किए जाएंगे। साथ ही साथ जो रिन्यूएबल एनर्जी इवैक्यूएशन के अंतर्गत जो इंटर स्टेट जो ट्रांसमिशन है सिस्टम है, उसके अंतर्गत जो ग्रिड के अंतर्गत इंटीग्रेट करने का उसके अंतर्गत प्रयास किया जाएगा, जो कि 30 ग्लो जो गीगावाट जो रिन्यूएबल एनर्जी है जो लद्दाख से इसको कंस्ट्रक्ट करने का प्रयास किया जाएगा। इसके अलावा ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के अंतर्गत जो कि इनकरेज करेगा कि ऐसा बिहेवियर चेंज किया जाए कंपनीज और जो इंडिविजुअल्स और जो लोकल बॉडीज का, जिससे कि जो ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम के अंतर्गत उनको नोटिफाई कर सकेगा अंडर द सॉरी इसके अंतर्गत इनकरेज किया जाएगा कि जो कंपनीज हैं, इंडिविजुअल हैं या जो लोकल बॉडीज हैं, तो वह एक ग्रीन सम्मत जो व्यवहार है उसको प्रमोट कर सकें। साथ ही साथ जो ग्रीन जो क्रेडिट प्रोग्राम है उसको एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है तो उसके अंतर्गत इसको नोटिफाई किया गया है। इसके अलावा एक गोवर्धन स्कीम है जिसके अंतर्गत 500 न्यू जो वेस्ट टू वेल्थ प्लांट इसके अंतर्गत जनरेट किए जाएंगे। जो भी हमारा जो जो पशुओं का जो गोबर होता है उसके माध्यम से इसमें जो उसको वेल्थ के रूप में कन्वर्ट करने का प्रयास किया जाएगा, यानी कि उसको खाद के रूप में उपयोग करने का इसमें प्रयास किया जाएगा। इसके अलावा जो गोवर्धन है इसका पूरा नाम है galvanising organic bio agro resources Dhan. ये एक स्कीम है जो कि स्टैब्लिश की गई है, प्रमोट करेगी एक जो सर्कुलर इकोनॉमी है एग्रीकल्चर के अंतर्गत, तो उसके अंतर्गत प्रमोट करने का इसके अंतर्गत प्रयास किया जाएगा। इसके अलावा एनवायरनमेंट कंजर्वेशन के अंतर्गत ही जो मिस्टी है, यानी कि जो mangrove initiative for shoreline habitat और जो टेंजिबल इनकम्स, इसके अंतर्गत ये एक इनिशिएटिव चलाया गया है जिसमें ये जो मैंग्रोव प्लांटेशन किया जाएगा अलोंग द जो हमारी कोस्ट लाइन है उसके अलोंग इस जो मैंग्रोव को जनरेट किया जाएगा। क्योंकि ये जो मैंग्रोव होते हैं ये एक साल्ट टॉलरेंट एक ट्री होते हैं और जो हमारे जो चक्रवात आते रहते हैं समय समय पर, तो उसकी जो इंटेंसिटी को कम करने में ये काफ़ी सहायक भूमिका निभाते हैं। तो जो मैंग्रोव को इसमें कोस्ट लाइन पर जनरेट किया जाएगा और इसको किस फंड का यूज करके किया जाएगा, कन्वर्जेंस किया जाएगा जो मनरेगा हमारी जो स्कीम चल रही है और जो कैंपा फंड होता है यानी कि जो कंपेंसेटरी जो फॉरेस्ट जो फंड होता है, तो उसके अंतर्गत इसको फंडिंग की जाएगी इस प्रोजेक्ट के लिए।
इसके अलावा एक अमृत धरोहर प्रोग्राम है जो कि इनकरेज करेगा ऑप्टिमल यूज ऑफ द जो हमारे वेटलैंड्स हैं उनका और जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है उसको इन्हेंस करने का इसमें प्रयास किया जाएगा। और इसमें जो कार्बन स्टॉक है उसको रिड्यूस करने का प्रयास किया जाएगा, इको टूरिज्म अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा और जो इनकम जनरेशन है वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी की नेक्स्ट तीन साल में उसको इंक्रीज करने का प्रयास किया जाएगा इस अमृत धरोहर के माध्यम से। इसके अलावा अगर हम बात करें पीएम जो एग्रीकल्चर से संबंधित, जो जो एनवायरनमेंट से संबंधित आपका एग्रीकल्चर भी इसके अंतर्गत आता है और इसमें सबसे पहले जो स्कीम है वह पीएम प्रणाम स्कीम इस बजट के अंतर्गत लॉन्च की गई है, जिसमें जो पीएम का प्रोग्राम है फॉर द रिस्टोरेशन, अवेयरनेस और जो नॉरिशमेंट है और जो अमेरेशंस है फॉर द मदर अर्थ, यानी कि इसमें जो हमारी जो मदर अर्थ है यानी कि जो हमारी भूमि है उसकी बहाली करना, उसको इनरिच करना और साथ ही साथ उसको रिस्टोर करने के लिए अवेयरनेस उसके अंतर्गत स्थापित करना। तो इसके अंतर्गत जो पीएम प्रणाम स्कीम है उसके अंतर्गत ये किया जाएगा कि जो इंसेंटिवाइज करेगा स्टेट और यूटीज को कि वे प्रमोट कर सकें अल्टरनेट अल्टरनेटिव जो फर्टिलाइजर्स होते हैं उनको ये प्रमोट कर सकें, साथ ही साथ जो केमिकल जो फर्टिलाइजर हैं उसका यूज ये कम करें और उसका बैलेंस्ड यूज किया जाए, यानी कि जो इसमें जो सब्सिडी दी जाती है तो इसके कारण से इनका एक काफ़ी मात्रा में यूज किया जाता है इन केमिकल फर्टिलाइजर का, जितनी उसकी खेत की रिक्वायरमेंट नहीं होती तो उससे ज़्यादा ही इसमें केमिकल फर्टिलाइजर मिलाया जाता है। तो इसलिए इसमें प्रयास किया जाएगा कि इसका बैलेंस्ड यूज किया जाए केमिकल फर्टिलाइजर का। तो ये हम SAPTARISHI के अंतर्गत हमने प्रायोरिटी फाइव के बारे में बात की। अब हम देख लेते हैं प्रायोरिटी सिक्स के बारे में, जिसमें हम यूथ पावर की बात करते हैं, क्योंकि आज की स्थिति में हम डेमोग्राफिक डिविडेंड की स्थिति में है, यानी कि जनसांख्यिकीय ला, लाभांश की स्थिति में है। तो इसके अंतर्गत हम इसको यूज कर सकें, इसको यूटिलाइज कर सकें अपनी ग्रोथ के लिए, तो सबसे पहले हम इसमें करना होगा स्किल करना होगा हमारे युवाओं को। जो हमारे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का जो फोर्थ चरण इसके अंतर्गत लागू किया गया है और इसमें जो नेक्स्ट थ्री इयर्स तक इस प्रोग्राम को चलाया जाएगा, जो हमारी न्यू एज कोर्सेज हैं, जैसे कि नया इंडस्ट्री जो 4.0 है, जैसे कि आपकी कोडिंग हो गई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, जो मैकाट्रॉनिक्स है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, थ्री डी प्रिंटिंग्स है, ड्रोन्स है और जो सॉफ्ट स्किल्स है, इसके अंतर्गत इन कोर्सेज को लॉन्च किया जाएगा और यूथ को स्किल करने का इसमें प्रयास किया जाएगा। साथ ही साथ thirty skill India international centres भी स्थापित किए जाएंगे डिफरेंट स्टेट्स के अंतर्गत। इसके अलावा सेकंड जो यूथ पावर को इसमें प्रमोट करने के लिए टूरिज्म को भी बढ़ावा दिया जाएगा, जिसके अंतर्गत यूनिटी मॉल का कंसेप्ट लेके आए हैं, जिसमें स्टेट इनकरेज किए जाएंगे कि वहां पर एक यूनिटी मॉल स्थापित की जाए या कि उनकी स्टेट की कैपिटल में या जो उनकी इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं उसके अंतर्गत, जो कि एक तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट टूरिज्म सेंटर होगा उस स्टेट का, जहां पर जो प्रमोट किया जाएगा वहां की जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत जो भी उनका प्रोडक्ट है उस स्टेट का, तो वह इसके अंतर्गत यहाँ पर प्रमोट किया जाएगा। साथ ही साथ जो जीआई प्रोडक्ट है उस स्टेट के किसी भी डिस्ट्रिक्ट के, तो उसके अंतर्गत इनको प्रमोट किया जाएगा। और जो भी अदर हैंडीक्राफ्ट्स प्रोडक्ट्स हैं या जो आपको इनको एक तरीके से स्पेस प्रोवाइड कराया जाएगा product for the other states के लिए भी। तो इसके अंतर्गत हमने प्रायोरिटी सिक्स के बारे में बात की, जिसमें हम स्किलिंग ऑफ यूथ और टूरिज्म सेक्टर को बढ़ाने के लिए यूनिटी मॉल के बारे में चर्चा की। इसके अलावा अगर इसमें हम लास्ट में बात करें प्रायोरिटी सेवन के बारे में, तो फाइनेंशियल सेक्टर की बात की गई है, जिसमें सबसे पहले रेगुलेशन की बात की गई है फाइनेंशियल सेक्टर के लिए। जो फाइनेंशियल रेगुलेशन जो सेक्टर के रेगुलेशंस के लिए जो टाइम लिमिट है इसमें डिसाइड करेगा जो एप्लीकेशन जो अंडर द जो वेरियस रेगुलेशंस होंगे इसके अंतर्गत किए जाएंगे। और इसमें एक डेटा एम्बेसी स्थापित की जाएगी, जिसके अंतर्गत जो गवर्नमेंट ने फैसिलिटेट करेगी सेटिंग अप द जो डेटा एम्बेसीज इन द जो गिफ्ट सिटीज़ है हमारी, जो इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विस सेंटर है तो जो गांधीनगर में स्थित है, तो उसके अंतर्गत एक डेटा एम्बेसीज इसके अंतर्गत स्थापित की जाएगी। और जो डेटा एम्बेसीज होगी एक नई अप्रोच इसके अंतर्गत निर्धारित करेगी, जो कि हमारा डेटा है उसको सिक्योर करेगी, साथ ही साथ जो डिप्लोमेटिक एग्रीमेंट है उससे सहायता प्राप्त करेगी और जो हमारी क्लाउड टेक्नोलॉजी जो सॉल्यूशंस है उसके माध्यम से इसको किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें फाइनेंशियल सेक्टर में तो बैंकिंग के बारे में, तो ये इंप्रूव करेगा यहाँ के जो गवर्नेंस और जो इन्वेस्टर जो प्रोटेक्शन है बैंकिंग सेक्टर के, उसको इसके अंतर्गत प्रमोट करने का प्रयास किया जाएगा। इसमें कुछ अमेंडमेंट्स किए गए हैं बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट और बैंकिंग कंपनीज एक्ट के अंतर्गत, जिसके कारण से जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा प्रपोज किए गए थे तो इसके अंतर्गत करने का इसमें प्रयास किया जाएगा। साथ ही साथ इसमें जो सिक्योरिटी मार्केट है, जो कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी सिक्योरिटी मार्केट मार्केट की, जो कि सेबी है हमारा जो एम्पावर्ड है कि डेवलप कर सकेगा, रेगुलेट कर सकेगा और मेंटेन कर सकेगा, और इसके जो नॉर्म्स हैं, जो स्टैंडर्ड्स हैं, उसको इसमें इम्प्लीमेंट किया जा सकेगा। साथ ही साथ एक national institute of security markets भी इसमें रिकॉग्नाइज किया जाएगा, जो कि डिग्री प्रोवाइड कराएगा इससे जो सिक्योरिटी मार्केट से संबंधित। इसके अलावा सिक्योरिटी मार्केट से संबंधित एक सेंट्रल डाटा प्रोसेसिंग सेंटर भी स्थापित किया जाएगा, जो कि एक तरीके से सेटअप होगा, फास्टर रिस्पॉन्स देगा कंपनीज थ्रू द जो सेंट्रलाइज जो हैंडलिंग होती है वेरियस फॉर्म्स में, जो कि फील्ड ऑफिसेस हैं या जो कंपनीज एक्ट के अंतर्गत आते हैं, तो उनको एक तरीके से बेटर प्रोसेसिंग उसके अंतर्गत प्रोवाइड कराई जा सकेगी। इसके अलावा फाइनेंशियल स्कीम की अगर हम बात करें तो इसमें एक महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम इसके अंतर्गत चालू की गई है, और ये एक जो स्कीम है ये दो साल के पीरियड के लिए ही रहेगी, मार्च 2025 तक। और इसमें एक तरीके से जो डिपॉजिट जो फैसिलिटीज़ है उसको दो लाख तक इसमें स्थापित किया जा सकेगा, और ये किसी भी वुमेन या गर्ल के नाम पर इसको इसमें इस जो महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट को लिया जा सकता है। और इसका जो टेन्योर रहेगा केवल आपका दो साल तक रहेगा, और इसमें जो इंटरेस्ट होगा वह 7.5 परसेंट का इंटरेस्ट दिया जाएगा। लेकिन इसके अंतर्गत कोई टैक्स टैक्स जो बेनिफिट हैं वो नहीं दिए जाएंगे। लेकिन इसके अंतर्गत आपको जो मीडियम स्तर में इसमें जो पार्शियल विड्रॉल का इसके अंतर्गत प्रावधान किया गया है।
इसके अलावा सीनियर जो सिटीजन्स जो सेविंग स्कीम्स हैं, जो कि मैक्सिमम जो डिपॉजिट और लिमिट होती है सीनियर सिटीजन्स के लिए सेविंग स्कीम्स के अंतर्गत, तो उसको बढ़ाकर 15 लाख से 30 लाख इसके बीच में कर दिया गया है। तो इस तरीके से हमने SAPTARISHI के अंतर्गत जो प्रायोरिटी सेवन्स हैं जो अमृतकाल के अंतर्गत, तो उनके बारे में वन बाई वन करके हमने चर्चा की। इस सेशन में हमने पूरे बजट के बारे में जाना, उसके बेसिक्स के बारे में डिस्कस किया और इसी तरीके के सेशन हम आपके बीच में लाते रहेंगे। और आप और हमारी एक सीरीज भी चलती है जिसमें हम जो डेली के जो Newspaper आते हैं उसको एमसीक्यू के थ्रू कवर करते हैं, जिसमें हम सारी ये यो-, योजनाएँ हैं उसको भी उसके अंतर्गत कवर करने का प्रयास करते हैं। तो आप उस सीरीज को भी उसमें देख सकते हैं। इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक दे दूंगा। तो इसके अंतर्गत आपको जो एक हमसे इस Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, ये हमारा Telegram चैनल है जिसकी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। Please stay tune and subscribe the Unlock GS Academy. Thank you.